हाई हेलो दोस्तों बॉलीवूड नुज में आपका सवागत है तो दोस्तों आज मैं फिर आपके लिए बॉलीवूड की लेटिस नुज लेका आया हूं जो मैं आपके साथ सेयर करना चाहूंगा जैसे कि आपको तो पता है कि रोई सेटी काफी दिनों से अंगूर फिलम का र आज ही उन्होंने रनवीर सिंग के साथ एक फोटो सूट किया है जिसमें उन्होंने अपने फिल्म का भी अनूंसमेंट कर दिया है को दोस्तों उस फिल्म का नाम है सर कस दोस्तों यह inform inflam होगी ओर इसमें रंवीर स्क्रम सिंग्र पर नद डिखा ही देगे तो दोस्तों आगे की टेल मैं आपको ऊस्कुरीन पर जेता हम हां तो दोस्तों मैं आपको बता रहा था रोई शिटी फिल्म सरकस के बारे में तो दोस्तों, बॉलिवुड इस्टार रर्मीर सिंग और रोही सेटी एक साथ मिलाने की खबर भीते जिनों से मीडिया में चल रही थी अब इस धासु फिल्म जोड़ी ने एक बार फिर हाथ मिला लिया है रोही सेटी और रर्मीर सिंग ने इसका मेगा एलान भी कर दिया है रोही सेटी और रर्मीर सिंग ने फिल्म रिरमाता भूचन कुमार के साथ पोज देते हुए एक फोटो सूट के जलिए इस बात का फ्लासा किया है कि वह जल्दी दोन एक साथ मज़ेदा फिलम लेकर आने वाले हैं तो दोस्तो इस फिलम का नाम है सरकस तो दोस्तो यह एक कोमेडी फिलम होगी फिलम में रनवीर के साथ लीड रोल में फूजा हेगडे और जैकली प्रांडिस को भी कास्ट किया गया है जबकि साथ ही कोमेडी स्टार वरूर सर्मा भी नजर आने वाले हैं तो दोस्तो फिलम के इस मेगा एलान के बाद से ही रनवीर सिंग के फैंस बेहत खुस हैं इसके बारे में टेड एक्सपर्ट अरन आदरस ने ट्वीट कर जानकारी भी दी है तो दोस्तो ऐसा पहली बार होने वाला है कि रनवीर सिंग हमें डबर रोल निवाते दिखेंगे कहा जा रहा है कि यह फिलम असी के दसक की सुपर 8 फिलम अंगूर का रिमेक है इस फिलम में संजीव कुमार मुट के फूमिका में थे जबकि उनके साथ फिलम में मौसमी चटर जी दिप्ती नवर और देवन वरमा ने एहम किरदार निवाया था यह फिलम एक के बार एक खोटी कल्कियों पर बेश थी जो हसाने वाली सिच्वेशन पैदा करती है इस फिलम को अब रोही सेटी अपने ज्छेशन में दुवारा क्रियेट करने वाल तो दोस्तो यह फिलम जल्दी फ्लौर पर जाने वाली है फिलम को अगले महीने से मुंबाइ में ही शूट किया जाने वाला है फिलम को मेकर साल 2021 की तरदियर तक रिलिश करने की क्यारी में हैं इस फिलम को रोई सेटी के साथ साथ भूतन कुमार और रिलाइंस एंटेटिर्मेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं तो दोस्तों आपका क्या कहना है मुझे इसमें कमेंट करके बताना कि आपको यह फिलम कितनी इंटरस्ट आयागा इस फिलम को देखने में क्योंकि इस से पहले अंगुर फिलम भी आपने देखी होगी संजीव कुमार की वो फिलम बहुत ही हसी मज़ाग की फिलम थी और उस फिलम में लोगों का काफी वरोजन किया तो दोस्तों उसी का यह हमें रिमेक सरकस देखने को मिलेगी तो दोस्तों हमें मुझे आप कमेंट करके बताना कि आपको यह फिलम देखने में कितनी जिल्चस्पी है तो दोस्तों मेरे पास यही एक लिटेस्ट नियुस्ति जो मैंने आपके साथ सेयर की प्लीस आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो लाइ प्लीस आपको बाइए